जीत की खातिर बस जुनून चाहिए, जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए, यह आसमां भी आएगा जमी पर साहब, बस इरादों में जीतने की गुण चाहिए। तो इरादे ऐसे मजबूत बनाइए ना कर सर कि हमारी सफलता एकदम निश्चित हो। आप जब किसी काम को करते हैं ना तो बहुत से लोग विघ्न डालते हैं। एक उदाहरण बताना चाहता हूं। बाज पक्षी का नाम सुना होगा, और उसको चोंच मारता कौन है? कौआ चोंच मारता है। क्या करता है कि बाज हमेशा जो है उसकी गर्दन पर चढ़ जाएगा, उसकी पीठ पर चढ़ जाएगा और उसको नोचना शुरू कर देगा। इसी तरह से वो बेचारा बाज कुछ नहीं बोलता है, बाज कहीं ना कहीं धीरे धीरे अपनी ऊंचाई पकड़ता रहता है, ये कौआ उसको परेशान करता रहता है। और जब बाज एकदम आसमान में लेकर चला जाता है तो वहां जैसे ही ऑक्सीजन की कमी होती है, क्योंकि कौआ तो ऊंचाई पकड़ नहीं सकता है, तो इतनी ऊंचाई पर जाता है तो कौआ भयभीत तो भी हो गया और ऑक्सीजन भी कम हो गई और अंततः कौआ वहीं मर जाता है और मर कर नीचे आ जाता है। यही चीज सर आपके साथ भी है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप बाज बन जाइए। अगर कौए बनकर आपके जीवन में कोई आपको नुकसान करने का प्रयास कर रहे हैं तो आप उनको टच मत करिए। आप इतनी हाइट पकड़ जाइए कि वो कौए देखते देखते ही अपना जीवन समाप्त कर लें। इसीलिए इस कहानी का सार यही है कि हमको बाज बनना है, कौओं से उलझना नहीं है और कहीं ना कहीं अपने जीवन में इतनी ऊंचाई को पकड़ना है कि सब कौए धाराशाही हो जाएं। यह जीवन का सार है। और दो लाइनें तो जरूर सुनाऊंगा कि मुश्किलें दिल के इरादे आजमाती हैं, स्वप्न के पर्दे निगाहों से हटाती हैं, हौसला मत हार गिरकर ओ मुसाफिर, ठोकरें इंसान को चलना सिखाती हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।